Hello guys, welcome to Achieve IAS। My name is Ayush Methi. इस वीडियो में हम 15 मार्च 2020 का the Hindu explain page का एनालिसिस करेंगे। वैसे तो तीन आर्टिकल आए आज, लेकिन इम्पोर्टेंट हमारे लिए दो हैं, दोनों आर्टिकल पढ़ेंगे। बहुत दिनों से यस बैंक न्यूज़ में था और यस बैंक में जो बॉन्ड्स की खबरें काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में थी और बॉन्ड्स में भी एडिशनल टायर 1 बॉन्ड्स न्यूज़ में थे और बहुत सारे बच्चों को कन्फ्यूजन भी था कि क्या है। इसको लेके मैंने पोस्ट भी डाली थी Telegram पे, मैं एक बार आपको उसको रेफ़र कर देता हूँ। Common equity tier 1 core capital, ये बेसिकली तीन तरह के हमारी कैपिटल होती है बैंक में, कंपनी। पहली तो टायर 1 कैपिटल, दूसरी एडिशनल टायर 1, तीसरी टायर 2। अब टायर 1 को कोर कैपिटल भी कहते हैं। कोर कैपिटल क्यों कहते हैं? ये कंपनी के पास जो शेयर होते हैं, जो रिटेन अर्निंग होती है, जो रिजर्व होते हैं, जो बैंक को खतरे के वक्त लॉस को ऑब्जर्व करवा सके बिना व्यापार को बंद किए, वो सारी जो चीज़ें हैं, सारी जो कैपिटल है कोर कैपिटल कहलाती है और साथ में इसको कॉमन इक्विटी टायर 1 कैपिटल भी कहते हैं। टायर 1 एडिशनल वाला जो है वो बेसिकली इसमें वो बॉन्ड्स आते हैं या वो कैपिटल इंस्ट्रूमेंट्स आते हैं जिनकी कोई मैच्योरिटी नहीं होती। मैच्योरिटी क्या होती है किसी चीज़ की? भाई कोई चीज़ है इस समय तक चलेगा, कोई चीज़ है इस समय तक ही जो है रहेगी, जिसकी कोई मैच्योरिटी नहीं होती उसको परपेचुअल कहते हैं। टायर 2 कैपिटल क्या होती है? टायर 2 कैपिटल होते हैं लोन रिजर्व हो गया, सबऑर्डिनेटेड डेप्ट्स हो गए, उधार उधार ले लिया आपने किसी से, तो कोई आपका लॉस हो तो उसको जो है एब्जॉर्ब करवा सकता है, लेकिन डिपॉजिटर को जो है प्रोटेक्शन नहीं मिलता। बेसिकली जो डिपॉजिटर हैं, जो आप बैंक में पैसा जमा करा रहे हैं, वो पैसा आपका कम सुरक्षित है, ठीक है, उसमें टायर 2 कैपिटल आपकी कोई मदद नहीं करेगा। तो एडिशनल टायर 1 बॉन्ड्स की आज हम बात करने जा रहे हैं। Capital instruments with no fixed maturity, no fixed maturity. Basically additional tier 1 bonds में जो है इन्वेस्टर फंसे हुए हैं और देखा गया कि जिस तरीके से यस बैंक ने, जिस तरीके से यस बैंक के साथ ये हुआ, RBI ने भी मॉरेटोरियम लगा दिया और State Bank of India hero की तरह सामने आया और 49% स्टेक इसने लेने की कोशिश की। इसके पीछे पीछे और इन्वेस्टर्स भी आ गए और कैबिनेट में हाल ही में रिकंस्ट्रक्शन प्रपोजल भी क्लियर कर दिया। धुआं थोड़ी छटी, फॉग क्लियर हुई, तो ये भी पता चला कि विड्रॉल लिमिट जो 50,000 तक की थी वो भी हट जाएगी। अब जो डिपॉजिट कर रखे हैं, जो डिपॉजिट होल्डर्स हैं, वो बैंक में से पैसा निकाल सकते हैं जब ये विड्रॉल लिमिट्स हट जाएंगी।
हाल ही में RBI ने डिसीजन लिया है कि जो बैंक के जो ये एडिशनल टायर 1 बॉन्ड्स हैं इनको राइट ऑफ कर दो। अब देखो, राइट ऑफ करने का मतलब ये होता है कि इनको हटा दो, मतलब ये कभी एग्जिस्ट ही नहीं करते थे, चुका दिया। एडिशनल टायर 1 बॉन्ड्स मतलब क्लियर हो गया इनका फैसला। अब मैं आपको बताता हूँ ये एडिशनल टायर 1 बॉन्ड्स क्या होते हैं और इनका राइट ऑफ करना RBI का क्यों इनको सता रहा है जो बॉन्ड होल्डर्स है। बॉन्ड क्या होता है पहले मैं बताता हूँ आपको। एक होती है इक्विटी, एक होती है बॉन्ड, एक होता है इक्विटी शेयर होल्डर्स, होता है बॉन्ड शेयर होल्डर्स। देखो, आप अगर कंपनी में इन्वेस्ट कर रहे हो तो आपके पास दो तरीके हैं। आप या तो कंपनी में कुछ शेयर खरीद लो, कंपनी जैसे जैसे प्रॉफिट कमाएगी उस हिसाब से आपको प्रॉफिट देती जाएगी, जिस साल नहीं कमाएगी उस साल नहीं देगी। जितना लॉस कंपनी में उतना लॉस आप है, और जितना लॉस कंपनी, जितना फ़ायदा कंपनी को मिल रहा है उतना ही फ़ायदा आपको मिलेगा। कभी भी किसी भी वक्त शेयर आप किसी को भी बेच सकते हो। तो आपकी कोई ना यहाँ पे फिक्स्ड आपको कोई पीरियड मिला हुआ है, ना फिक्स्ड आपको कोई मजबूरी है। क्योंकि बॉन्ड में क्या होता है कि आप अगर यहाँ पे किसी का बॉन्ड खरीद, जैसे मान लो अगर यहाँ पे आके SBI कोई बॉन्ड बेच रहा है, जैसे मान लो यस बैंक ने एडिशनल टायर 1 बॉन्ड्स बेचे थे। बॉन्ड्स क्या होता है पहले समझ लो, एडिशनल टायर 1 मैं बाद में बताऊंगा। बॉन्ड मतलब यस बैंक यहाँ पे आके किसी को बॉन्ड दे रहा है। बॉन्ड मतलब एक सिक्योरिटी, एक लिखित सिक्योरिटी है कि ये बॉन्ड हम आपको दे रहे हैं, आप बदले में हमको कुछ पैसा दो, हमको ज़रूरत है, और उसके बदले में हम आपको ब्याज देंगे। भाई शेयर जब खरीदते थे तब ब्याज मिलता था नहीं, क्या मिलता था? Dividend, profit. Bond में कोई डिविडेंड प्रॉफिट नहीं मिलता। बॉन्ड में फिक्स एक इंटरेस्ट रेट रहती है कि ये इंटरेस्ट रेट हम आपको हर 10 साल चुकाते जाएंगे, चुकाते जाएंगे, चुकाते जाएंगे, और जब इसकी मैच्योरिटी हो जाएगी तो ये बॉन्ड हम जो है हम आपसे वापस ले लेंगे, आपका सारा पैसा चुका के, प्रिंसिपल और इंटरेस्ट सारा चुका के जो है ये बॉन्ड ले लेंगे। ठीक है, ये बॉन्ड होते हैं। तो बॉन्ड को प्रॉफिट और लॉस से फर्क नहीं पड़ता। बॉन्ड जो होते हैं वो बैंक में उनको प्रॉफिट लॉस से फर्क नहीं पड़ता, उनको फिक्स्ड इंटरेस्ट मिलना ही होता है जो बॉन्ड होल्डर्स होते हैं। जबकि शेयर होल्डर्स को ये जो है ऐसा प्रिविलेज नहीं है। तो ये एडिशनल टायर 1 बॉन्ड से जो मैंने बताया तीन तरह की कैपिटल होती है, टायर 1, एडिशनल टायर 1 और टायर 2। तो एडिशनल टायर 1 में बॉन्ड वो वाले कैपिटल इंस्ट्रूमेंट्स आते हैं जिनकी कोई मैच्योरिटी नहीं होती। तो एडिशनल टायर 1 में जो बॉन्ड्स हैं इनको AT1 bonds बोलेंगे हम आपसे। ये अनसिक्योर्ड है, क्यों है वो बताऊंगा आगे। परपेचुअल है, परपेचुअल यानी इसकी कोई मैच्योरिटी नहीं है, ये मैंने आपको बता दिया। अब बेसिकली ये बॉन्ड्स क्यों करता है बैंक इशू? देखो, बेसल जो थर्ड नॉर्म्स थे ये बेसिकली एक कानून थे, सेट ऑफ रूल्स थे जो दुनिया में जो जितने भी बैंक को मानते हैं ताकि उनकी बैलेंस शीट जो है बनी रहे। बेसिकली कोई ख़राब काम आ जाए, कोई गलत जगह लोन चल जाए या फिर कुछ लॉस हो जाए तो उसको एब्जॉर्ब करने के लिए कुछ तो कैपिटल चाहिए ना। तो RBI ने बेसल थर्ड नॉर्म्स में कुछ चेंजेस किए और अपने हिसाब से जो है यहाँ पे नॉर्म्स निकाले, जिनमें प्रीलिम्स के मकसद से ये याद रख लीजिएगा कि इंडियन बैंक को मिनिमम कैपिटल जो है 11.5% रखनी ही होती है रिस्क वेटेड लोन्स की। ऐसे लोन जो उसने दिए जो काफ़ी रिस्क वाले हैं, 11.5% मिनिमम कैपिटल उसकी बना के रखनी पड़ेगी।
और 11.5% में से 9% उसकी टायर 1 कैपिटल होनी चाहिए। टायर 1 मैंने बता दिया equity share, retain earning, reserve, जो कि मुसीबत के समय काम आ सके। 9% अगर बैंक की टायर 1 कैपिटल है और 9% में से भी 5.5% जो है इक्विटी है, ठीक है। तो बेसिकली एडिशनल टायर 1 बॉन्ड्स जो हैं वो इसलिए इशू होते हैं ताकि यहाँ पे और जो ये टायर 1 कैपिटल है इसको सपोर्ट कर सके। भाई टायर 1 कैपिटल में जो 9% जो पैसा है जो टायर 1 का और 5.5% जो इक्विटी है वो अगर ख़त्म हो जाए तो फिर तो ये जो 81 बॉन्ड्स हैं ये काम आ सकें। अब बेसिकली 81 जो बॉन्ड्स हैं ये आते तो एडिशनल टायर 1 बॉन्ड है और उनकी कोई मैच्योरिटी नहीं होती, इनका कोई फिक्स्ड पीरियड नहीं होता। मैच्योरिटी नहीं होने का मतलब क्या होता है? मैच्योरिटी नहीं होने का मतलब बैंक कभी भी मर्जी जो है इनको पैसा दे के और ले सकते हैं बॉन्ड वापस, पैसा चुका सकते हैं, 1 साल, 2 साल, 3 साल, 5 साल, 10 साल। तो बॉन्ड्स की ऐसे तो मैच्योरिटी होती है फिक्स्ड, यानी बॉन्ड्स आप मार्केट में अगर म्यूनिसिपल बॉन्ड्स खरीदो या किसी कंपनी के बॉन्ड्स खरीदोगे तो आपको मैच्योरिटी के साथ ही मिलेगा। लेकिन ये एडिशनल टायर 1 बॉन्ड्स में खासियत ये है कि परपेचुअल है, यानी ये मैच्योरिटी इसमें जो है है ही नहीं। अब मैच्योरिटी कब आती है? देखो मैं जैसे मैंने बॉन्ड ले रखा है यस बैंक का, मैं अगर बॉन्ड अगर मैं 10 साल के, मान लो कोई ऐसे परपेचुअल बैंक नहीं, परपेचुअल बॉन्ड नहीं है, मान लो कोई मैच्योरिटी वाला बॉन्ड है, मैंने अगर ले रखा है और वो 5 साल की अगर उसकी मैच्योरिटी है तो 5 साल तक बैंक मेरे को ब्याज चुकाता जाएगा मेरे पैसों पे, 5 साल बाद मेरा प्रिंसिपल मेरा इंटरेस्ट दोनों चुका देगा और मैं जो है उसको बॉन्ड वापस दे दूंगा, मेरा पैसा मिल जाएगा। समझ रहे हो? इनकी कोई मैच्योरिटी नहीं होती, यानी इंटरेस्ट पे इंटरेस्ट बैंक देता जाता है, बॉन्ड होल्डर लेता जाता है, लेता जाता है, लेता जाता है। तो इसका मतलब क्या, प्रिंसिपल कभी लौट के नहीं आएगा। मतलब जो मूल जो पैसा है, जो भाई 5 लाख रुपए किसी ने दिए, 5 लाख में मान लो 50,000 ब्याज आ रहा है, तो 5 लाख रुपए भी तो देने पड़ेंगे ना। तो प्रिंसिपल जो है वो क्या वापस नहीं आएगा, क्योंकि मैच्योरिटी तो है ही नहीं ना भाई। जब तक आदमी नहीं मरेगा, जब तक मरे क्या आदमी, मतलब बॉन्ड्स तो ये तो परमानेंट है, बॉन्ड्स 10 साल 50 साल कोई फिक्स है ही नहीं। तो ऐसे तो जो है बैंक्स यूजुअली इंटरेस्ट दे देते हैं, इन्वेस्टर्स को देते रहते हैं। और बेसिकली कॉल ऑप्शन होता है 5 साल का, 10 साल का, कि यहाँ पे जो है 5 साल या 10 साल में बैंक जो है वो कुछ बॉन्ड्स को रिटायर कर देते हैं, यानी उनको जो है मामला उनका ख़त्म कर देते हैं, उनको सारा पैसा चुका देते हैं। और बेसिकली इंडियन बैंक जो है ये करते हैं 5-10 साल बाद करते ही हैं। तो बेसिकली लोग जो हैं वो डरते नहीं हैं इस चीज़ से कि हमको हमारा प्रिंसिपल कभी मिलेगा नहीं, क्योंकि 5-10 साल बाद जो है मैच्योरिटी इसकी हो ही जाती है। लेकिन परपेचुअल तो ये पूरी तरीके से इसका मतलब नहीं है, है लेकिन 5-10 साल के लिए इसका हो जाता है। मैंने परपेचुअल के साथ आपको बताया कि अनसिक्योर्ड है ये, अनसिक्योर्ड अनसिक्योर्ड का मतलब क्यों है और अनसिक्योर्ड क्यों है? देखो जब भी ये जो ATI bonds होते हैं, AT1 bonds, इनमें कॉन्ट्रैक्ट जब करते हैं तो इनकी टर्म्स एंड कंडीशन में साफ लिखा हुआ रहता है कि वैल्यू है जो बॉन्ड्स की हम कंप्लीटली रिटर्न ऑफ कर देंगे अगर बैंक का कैपिटल रेशियो कुछ थ्रेशोल्ड से नीचे आ गया तो। राइट ऑफ कभी जब भी हो सकता है जब RBI डिसाइड करता है कि बैंक जो है वो पॉइंट ऑफ नॉन वायबिलिटी पे पहुंच गया है, यानी अब इस बैंक में जो है पैसा डालना पड़ेगा तब जाके जो है सर्वाइव कर सकता है। और इसी चीज़ को यस बैंक के केस में इन्वोक किया गया। भाई पैसा अगर दिया जा रहा है यस बैंक को तो ये जो कंडीशन थी ये टिक हो गई, और टिक होते ही इन बॉन्ड्स को रिटर्न ऑफ कर दिया। रिटर्न ऑफ करने का मतलब खत्म, ठीक है, ये जो है पैसा हमने चुका दिया, काम हो गया, अब जो है इसमें कोई भी पैसा बचा हुआ नहीं है। तो लोगों का पैसा जो प्रिंसिपल था, इंटरेस्ट जो गया अब तक, अब एक रुपया देना नहीं पड़ेगा बॉन्ड्स में। तो बॉन्ड होल्डर्स का पैसा गया, हवा में उड़ गया, ठीक है। वैसे तो बॉन्ड होल्डर को बहुत तवज्जो दी जाती है इक्विटी शेयर होल्डर से ज़्यादा, लेकिन ये जो AT1 जो बॉन्ड्स हैं बेसिकली ये क्या है, इनमें थोड़ी अनसिक्योरिटी है, इनको कभी भी रिटर्न ऑफ कर सकते हैं, ठीक है। तो ये बात है। तो अगर एक थ्रेशोल्ड से नीचे आ जाती है तो फिर जो है रिटर्न ऑफ कर सकते हैं, और रिटर्न ऑफ भी नहीं तो कुछ यहाँ पे बैंक के पास कुछ मौके होते हैं जिसमें मान लो अगर लगे बैंकों की टायर 1 कैपिटल जो है रेशियो अगर नहीं हो रही मीट, तो वो इंटरेस्ट नहीं चुकाएगा 1 साल का, 2 साल का है, तो बेसिकली प्रिंसिपल वैल्यू भी घटा सकता है बॉन्ड की। तो ये बैंक के पास होते हैं कि या तो इंटरेस्ट वेस्टेज चुका दे, प्रिंसिपल जो है वो वैल्यू चुका कम कर दे, बिल्कुल जो है रिड्यूस कर दे, या अगर बिल्कुल ही पॉइंट ऑफ नॉन वायबिलिटी पे पहुंच गया, या फिर जो है अब तो एक थ्रेशोल्ड से नीचे कैपिटल पहुंच गई उसकी, तब रिटर्न ऑफ भी कर सकता है, यानी मामला ख़त्म, ठीक है। तो बेसिकली ये बॉन्ड्स हैं, तो 81 बॉन्ड्स वही खरीदते हैं, जाहिर सी बात है, जो इन्वेस्टर्स होते हैं। और तो ये है कि जो बॉन्ड होल्डर्स हैं वो कोर्ट में जाएंगे, देखो क्या होता है, किस तरीके से होता है। लेकिन प्रीलिम्स के मकसद से मैंने आपको कैपिटल कौन कौन सी बता दिया, और AT1 bond क्या होता है मैंने आपको बता दिया, बॉन्ड क्या होता है मैंने भी आपको ये बता दिया। Is the global economy headed for recession? देखो ग्लोबल इकोनॉमी रिसेशन में क्या चल रही है, बात ये हो रहा है कि देखो कोविड-19 की जो ग्लोबल डेथ टोल मार्क है वो 5300 पहुंच चुकी है, 1.42 लाख लोग इन्फेक्ट हो चुके हैं। इंडिया में भी करीब अभी तक तो इसमें तो आर्टिकल में तो 88 है, लेकिन 102 हो गए हैं, और 2 कैजुअल्टीज़ हुई हैं इस सप्ताह। हालांकि मुझे पूरी उम्मीद है कि कुछ ना कुछ तो हो ही जाएगा। तो डेली न्यूज़ वो किस तरीके से बता रहे हैं कि सप्लाई चेन इफेक्ट हो रही है, हर इकोनॉमी इफेक्ट हो रही है। तो ग्लोबल इकोनॉमी होती क्या है भाई, ग्लोबल इकोनॉमी में किस तरीके से रिसेशन आएगा, क्या आ सकता है। रिसेशन का मतलब क्या होता है कि अगर 2 कंसेक्यूटिव क्वार्टर यानी लगातार एक क्वार्टर में 3 महीने होते हैं, 2 क्वार्टर में अगर लगातार गिरावट आए, कॉन्ट्रैक्शन आए, सिकुड़ जाए इकोनॉमी, इसे रिसेशन कहते हैं। तो आज इतने सारे न्यूज़ चैनल वाले प्रिडिक्शन कर रहे हैं, भविष्यवाणी कर रहे हैं कि ग्लोबल इकोनॉमी में रिसेशन आ जाएगा, लेकिन ये लोग ये खुद नहीं जानते कि वायरस कितने समय तक रहेगा और किस तरीके से जो है अथॉरिटीज़ नए केसेस को रोकेंगी और पुराने केसेस को ट्रीट करेंगी। व्यापार धंधा बिजनेस में सबसे जो बुरी चीज़ लगती है व्यापार करने वाले को, वो लगती है अनसर्टेनिटी। बचपन में भी आपने पढ़ा होगा कि बिजनेस में सबसे बड़ी चीज़ होती है रिस्क, अनसर्टेनिटी। और जब नए वायरस की बात होती है तो अनसर्टेनिटी जाहिर सी बात आएगी ही। राबो बैंक है, उन्होंने जो है ये कहा है कि ग्लोबल जीडीपी ग्रोथ जो है वो काफ़ी कम रहेगी, पिछले साल 2.9% थी, इस साल 1.6% रहेगी। कुछ इकोनॉमिस्ट ने भी वार्न किया है। ऑयल की प्राइसेस गिर चुकी हैं और बेसिकली 2.2 ट्रिलियन डॉलर का लॉस इस साल होने वाला है। डाटा है, डाटा को आपको कुछ करना नहीं है, मैं आपको कुछ कॉन्सेप्ट यहाँ पे बताऊंगा, अभी रुकिए। इकोनॉमी में इफेक्ट क्यों पड़ता है भाई? आपको अगर बोलेंगे घर से काम करो, बाहर मत जाओ, घूमने मत जाओ, तो इकोनॉमी तो सुकड़ेगी ही, इकोनॉमी एक्टिविटी कम होएगी ही। आप फिटनेस के लिए नहीं जाओगे, मूवी देखने नहीं जाओगे, तो बिजनेस जो है वो एक तो ये, दूसरी बात बिजनेस को सप्लाई नहीं मिल रही। भाई आज चाइना को दुनिया की फैक्ट्री माना जाता है, तो जो सप्लाई है वो कंपोनेंट्स की वो नहीं हो पा रही। चाइना ने महारत हासिल की थी सस्ते सस्ते सामान बनाने में, कोई और कंपनी, कोई और देश जो है उसे सस्ता सामान बना नहीं सकता, तो सप्लाई नहीं मिल रही। तो अब आप बोलोगे कि भारत खुद क्यों नहीं बना देता? अरे भारत कैसे बनाएगा? भारत अगर बना ही सकता था तो पहले बना देता, चाइना को पछाड़ देता। तो बना भी सकता है तो महंगे होंगे, लोगों को अभी पैसा खर्च करना नहीं है, तो बना के भी क्या कर लेगा? वो चीज़ जो है महंगी भी बने फिर बिके भी नहीं। हाँ, तो ये वाली बात है। इंडस्ट्रीज कैसे कैसे इम्पैक्ट हुई है, कोई भी ऐसी इंडस्ट्री नहीं बची जिसको इम्पैक्ट नहीं हुआ। फार्मास्यूटिकल की मैं बात करूँ तो ऑटोमोबाइल की मैं बात करूँ, मोबाइल फ़ोन इंडस्ट्री की बात करूँ, सारे कंपोनेंट चाइना से आते हैं। चाइना में सप्लाई डिसरप्ट हो गई। फार्मा इंडस्ट्री की बात करूँ तो 70% हमारे फार्मा इंडस्ट्री का जो रॉ मटेरियल आता है वो चाइना से आता है, जिसकी कीमत 50% तक बढ़ चुकी है। अभी स्टॉक लेवल जो है वो अभी कंफर्ट में है अभी हमारा, क्योंकि कहा था सरकार ने भी कि जो रॉ मटेरियल है वो अभी भी है इतना तो कि चाइना के बिना हम सस्टेन कर लेंगे, लेकिन फार्मर्स को जो है पेस्टिसाइड की अवेलेबिलिटी इशूज़ आएंगे। जेम एंड ज्वेलरी मार्केट की मैं बात करूँ, चाइना और हांगकांग मार्केट में इतना एक्सपोर्ट हम करते हैं, भारत के जो ज्वेलरी जो सेक्टर में जो काम करने वाले हैं, तो 70% एक्सपोर्ट हमारा ये चाइना और हांगकांग में जाता है। अब $1 बिलियन का जो है लॉस होने वाला है क्योंकि एक्सपोर्ट जो है वो नहीं हो रहा इतना। सॉफ्टवेयर सर्विसेज इंडस्ट्री उसका इफेक्ट नहीं होगा क्योंकि घर पे बैठे बैठे भी सॉफ्टवेयर वेबसाइट डिजाइनिंग का काम हो सकता है।
और इनको देखते हुए यूएस ने भी और यूरोपियन सेंट्रल बैंक ने भी जो है रेट कट की। जैसे भारत का RBI करता है, रेट कट करता है। रेट कट करने से क्या होता है कि जो और बैंक है उनको सस्ते में लोन मिल जाता है RBI से, और वो बैंक जो है सामने जाके अपने कस्टमर्स को सस्ते में ऑफर कर देती हैं, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोन लेते हैं तो इकोनॉमी में जो है पैसा आता है। लेकिन यहाँ पे देखा गया कि इतना इफेक्ट इसका हो नहीं रहा क्योंकि वायरस की वजह से आ रहा है। इकोनॉमी की साइकिल की स्लो डाउन थोड़ी है, सप्लाई की दिक्कत थोड़ी है, ये तो वायरस की वजह से आ रहा है। वायरस जब तक खत्म नहीं होएगा तब तक ऐसे ही चलेगी, क्योंकि जब कट किया था यूएसए ने तब तो फिर थोड़ी देर जो है खुशी आई थी इन्वेस्टर्स के दिमाग में, लेकिन फिर जो है मार्केट फिर नीचे चले गया। तो बेसिकली यूरोप में भी कुछ ऐसा ही किया गया, लेकिन देखा गया कि कुछ खास फर्क नहीं पड़ा। ट्रैवलिंग की मैं बात करूं तो ट्रैवल जो सेक्टर है हमारा देश में, अगर मैं भारत की बात करूं तो करीब 250 बिलियन डॉलर की जो है इंडस्ट्री है हमारी, और करीब 10% लोगों को जो है ये करीब 9-10% हमारी जो कंट्रीब्यूट करता है एम्प्लॉयमेंट में। और ट्रैवल इंडस्ट्री में पता है आपको कितना जो है यहाँ पे लोग जुड़े हुए हैं। तो ये चीज़ है। और यूएसए ने भी यूरोप से ट्रैवल बैन कर ही दिया। Airline, airport authority, oil marketing companies, ये सारी जॉब खतरे में है। और एयरपोर्ट के बाहर जो दुकानें होती हैं वो भी खतरे में है, क्योंकि बंद हो जाएंगी, लोग आएंगे नहीं तो छोटी छोटी इकोनॉमी में असर पड़ेगा। और एक एयरलाइन है, उन्होंने भी कहा कि 50% रिडक्शन उनकी फ़्लाइट्स में हो रही हैं। अब क्वेश्चन ये बनता है कि चलो अभी तो ये हो रहा है, एक बार अगर सब कुछ नॉर्मल हो गया तो इकोनॉमिक एक्टिविटी क्या वापस नहीं आ जाएगी, डिमांड क्या वापस नहीं आ जाएगी? एक साथ जब लोग काम करने निकलेंगे तो एक साथ डिमांड नहीं आएगी, लोगों में खुशी नहीं आएगी, आएगी लेकिन कुछ चीज़ें होती हैं कि एक बार वो चली गई तो चली गई। आज अगर आप कैब नहीं ले रहे, आज अगर आप कैब नहीं ले रहे, आज आप ऑफिस नहीं जा रहे 3 महीने के लिए, तो 3 महीने बाद क्या आप दो बार ऑफिस जाओगे कि ये तय करने के लिए कि जो कैब मैंने नहीं ली थी कैब ड्राइवर्स को नुकसान ना हो जाए 3 महीने का, तो आप दो बार जाके आओगे कि एक बार चल जाओ फिर घर आके फिर चल जाओ? ऐसा तो करोगे नहीं। तो कुछ चीज़ें होती हैं जो इकोनॉमी में एक बार गई तो गई, हाँ नॉर्मल हो जाएंगे तो वापस वो धंधे स्टार्ट हो जाएंगे, कैब ड्राइवर है वो आराम से जो है कमा पाएंगे, कैब कंपनियां कमा पाएंगी। लेकिन जैसे आपकी जोमेटो हो गया, अब ऐसा थोड़ी है कि आप अभी कुछ नहीं खा रहे तो बाद में एक साथ भर भर के खाने लग जाओगे, उतना ही खाओगे ना जितना पहले खाते थे, तो अभी बंद हो गया। तो कुछ चीज़ें जो एक बार चली गई तो चली गई, उसके बाद में नॉर्मल होएगी तो नॉर्मल हो जाएगी, लेकिन एक बार जो है नुकसान हो गया तो हो गया। अब जैसे राशन वाले की बात अलग है, राशन वाली जो चीज़ें होती हैं आप जो है बाद में ख़रीद सकते हो ज़्यादा से ज़्यादा, अभी जो कम पड़ रहा है बाद में आप ला सकते हो तो। लेकिन कुछ चीज़ें होती हैं जो माइक्रो एक्सपेंसेस जो होती हैं, ये बेसिकली एक बार जो है वापस नहीं आ सकती, गई तो फिर जो नॉर्मल होएगी तो नॉर्मल ही होगी, लेकिन नुकसान जो हो गया वो हो गया, उसकी भरपाई नहीं हो सकती।
एंटरटेनमेंट स्पोर्ट्स की बात करूँ तो IPL postpone हो गया, South Africa India cricket series cancel हो गई, केरला ने सिनेमा हॉल्स बंद कर दिए, दिल्ली सरकार ने सिनेमा हॉल्स बंद कर दिए, थिएटर बंद कर दिए, एग्जाम के जो स्कूल्स बंद कर दिए, छुट्टियाँ घोषित कर दी, और जो है यहाँ पे पब्लिक गैदरिंग कैंसिल कर दी, एग्जाम कैंसिल कर दिए। फुटबॉल जो गेम्स हैं और बास्केटबॉल गेम्स हैं वो डिज्नीलैंड वगैरह ये सब जो है यहाँ पे अभी रोक लगी हुई है। मेडिकल सप्लाई, सोप्स और हैंड सैनिटाइजर की इंडस्ट्री बढ़ रही है। ये भी देखा गया 2003 में कि जो लोग हैं वो ऑनलाइन ज़्यादा जो है, जब सार्स वायरस आया था, सीवियर एक्यूट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम, तो लोग जो है ऑनलाइन ज़्यादा चीज़ें खरीदने लगे थे, भीड़ भाड़ वाले इलाके में जाते नहीं थे, तो ई कॉमर्स कंपनियों की मौज हो गई। अब यही लग रहा है कि इस बार भी ऐसा ही होएगा। स्कूल्स बंद हो गए हैं तो ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म्स की मौज हो गई, साबुन, मेडिकल सप्लाई, हैंड सैनिटाइजर की मौज हो गई, क्योंकि बेसिकली ये जो है इनकी कीमतें बढ़ जाएंगी। अब मैं आर्टिकल ख़त्म हो गया, लेकिन एक चीज़ बताने जा रहा हूँ जो आपसे इंटरव्यू में पूछ सकते हैं। मैं आपसे पूछता हूँ कि ऑयल की प्राइसेस अभी गिर रही हैं, तो जो ऑयल की प्राइसेस अभी गिर रही हैं, आपको क्या लगता है कि भारत को फ़ायदा होगा कि नुकसान होगा? दोनों चीज़ें। भारत को फ़ायदा ये होगा कि वो जो तेल की प्राइसेस गिर रही हैं, वो तेल की प्राइसेस गिरेंगी तो हमारे देश में जो करंट अकाउंट डेफिसिट है वो कम होएगा, क्योंकि हमारा जो बहुत सारा पैसा पेट्रोल को खरीद, क्रूड ऑयल को खरीदने में जाता था, तो अब तेल की कीमत आधी से ज़्यादा गिर गई है, तो हमको जो है हमारा पैसा इतना ज़्यादा जाएगा नहीं, तो करंट अकाउंट डेफिसिट हमारा बढ़ेगा नहीं, और बदले में वो जो पेट्रोल हमारे मार्केट में कंज्यूमर्स को सस्ता ही पड़ेगा, तो लोगों का पैसा भी खर्च नहीं होएगा। एक नुकसान यहाँ पे जो ये है कि अगर तेल की प्राइसेस गिरती हैं तो तेल कंपनियों को मुनाफा नहीं होएगा, और जो तेल कंपनियों में हमारे भारतीय काम करते हैं विदेशों में, यूएई में, सऊदी अरेबिया में, कतर में, इनको जो है निकाला जाएगा और इनको जो है नौकरियाँ चली जाएंगी। एक नुकसान ये भी है कि जो हमारी BPCL है, भारत पेट्रोलियम कंपनी जो है हमारी कॉरपोरेशन लिमिटेड, इसकी हम सेल करने जा रहे हैं, तो ऐसे वक्त जहाँ में तेल की प्राइसेस गिरी हुई हैं, तेल की कंपनियों को कोई खरीदेगा? खरीदेगा तो क्या वो वैल्यूएशन कम नहीं लगाएगा? लगाएगा, बिल्कुल लगाएगा। तो BPCL को हम जो सोच रहे थे कि इससे इतना पैसा आ जाएगा, वो क्या अब आ सकता है? जब तक तेल की कीमतें गिरी हुई हैं तब तक हम बेच सकते हैं? नहीं। तो BPCL को अगर हम बेच भी दे रहे हैं, मान लो ज़रूरी है क्योंकि डिसइन्वेस्टमेंट का टारगेट हमने रख रखा है, तो वो पैसा जो आया वो वैल्यूएशन से कम होगा। तो BPCL में टैक्स पेयर का पैसा ही लगा हुआ था, पब्लिक सेक्टर कंपनी थी, तो पैसे की भरपाई कहाँ से होगी? तो हो सकता है जो सरकार है, क्योंकि डिसइन्वेस्टमेंट का टारगेट तो मीट करना है भाई, स्कीम जो घोषित हो गई, योजना जो घोषित हो गई, इनमें पैसा लगाना है, वो पैसा जो है सरकार ने बजट में अनाउंस कर दिया, कुछ पैसा डिसइन्वेस्टमेंट से आएगा। डिसइन्वेस्टमेंट में BPCL की सेल हमने डाल रखी थी कि इतना पैसा तो आ ही जाएगा, लेकिन तेल की प्राइसेस गिर रही है तो इतना बिकेगी नहीं, इतना पैसा आएगा नहीं, तो बाकी पैसा कहाँ से आएगा?
वो आएगा यहाँ पे जब हम कस्टम ड्यूटी लगा देंगे तेल पे। जो सस्ता तेल हो गया उस पर कस्टम ड्यूटी अगर हम लगा देंगे तो वो तेल मिडिल क्लास कंज्यूमर्स के लिए उतना ही महंगा हो जाएगा। तो तेल सस्ता होने का भी कोई असर नहीं पड़ेगा और टैक्स लगाना ही पड़ेगा, कस्टम ड्यूटी यहाँ पे लगानी पड़ेगी, नहीं तो जो है सरकार को फ़ायदा कहाँ से होगा। हालांकि सरकारें ऐसा कम ही करती हैं, वो जो है चाहे से एक बार तो पैसा कम आ जाए उनके पास जो है सरकार के पास स्कीम्स के लिए पैसा कम आ जाए, लेकिन कभी भी कस्टम ड्यूटी जो है लगाने से पहले 10 बार सोचती है, क्योंकि वोटर्स पर असर पड़ता है, मिडिल क्लास कंज्यूमर्स पर असर पड़ता है। BPCL की जो अंडर वैल्यूएशन है उसका डायरेक्ट इंपैक्ट नहीं पड़ेगा जितना कि तेल की प्राइसेस बढ़ जाएंगी उनका डायरेक्ट इंपैक्ट पड़ेगा। तो हर चीज़ के नफ़ा भी होता है, हर चीज़ का जो है नुकसान भी होता है, मुनाफा भी होता है, कई चीज़ें होती हैं, दोनों चीज़ें देख के चलनी पड़ती हैं। तो जो भी हो इकोनॉमी फटाफट जो है अपनी लाइन पकड़ लेगी। I hope जो है सब कुछ ठीक हो जाएगा। ऑप्टिमिस्टिक रहिए, पब्लिक गैदरिंग में मत जाइए, साबुन से 5-6 बार हाथ धोइए। और मैं ये बात कहना चाहता हूँ कि आजकल जो है लोग डर के मारे 20-20 सेकंड तक हाथ धो रहे हैं, पानी का नल जो है स्टार्ट रख रहे हैं। देखो पानी जो है वो धो लीजिए, साबुन से हाथ धो लीजिए, फिर पानी चलाइए। 20 सेकंड तक पानी आप व्यर्थ कर देंगे तो कोरोना वायरस तो खत्म हो जाएगा, फिर पानी का डेंजर चालू हो जाएगा, है ना। तो हिसाब से जो है काम कीजिए, दिमाग लगा काम कीजिए, ऑप्टिमिस्टिक रहिए, ठीक है गाइज। I hope आप सबको सबको समझ में आएगा। Thanks for watching, जय हिंद, गॉड ब्लेस you all.